आज हम सीखने वाले हैं आप अपने रील video me lyrics को कैसे लिख सकते हैं। लिरिक्स दो टाइप का होता है, एक वीडियो के पहले और एक वीडियो के ऊपर। तो हम दोनों प्रकार का लिरिक्स लिख करके दिखाएंगे, बस आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। लिरिक्स को लिखने के लिए आपके फ़ोन में कैपकट ऐप होना चाहिए। रील पर जितना भी लिरिक्स वाला जो वीडियो वायरल होता है वो कैपकट ऐप से ही लिखा जाता है, तो आप कैपकट ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। अगर आपको करने नहीं आता है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे या फिर व्हाट्सअप ग्रुप में आ जाइएगा, लिंक दे देंगे, डायरेक्ट आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको लेकर के चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले आपके फ़ोन में जो वीपीएन है उसको आप कनेक्टेड कीजिएगा। अगर आपके फ़ोन में कोई सा भी वीपीएन नहीं है तो आप यहाँ से प्ले स्टोर को ओपन कीजिएगा, सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आप सर्च कीजिएगा सुपर वीपीएन, इसको आप डाउनलोड कीजिएगा। हम पहले से डाउनलोड करके रखे हैं, तो चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। कुछ इस प्रकार से सुपर वीपीएन ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कनेक्टेड करने का आइकन, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। हो सकता है एक ऐड आएगा, इसको आप कट कीजिएगा। उसके बाद आपका वीपीएन कनेक्टेड हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते होंगे। तो सबसे पहले आपको वीपीएन को कनेक्टेड करना है, उसके बाद आप अपने कैपकट ऐप को ओपन कीजिएगा। यहाँ से आप प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, जो आप अपने वीडियो को एडिट करके रखे हैं उसको आप ऐड कीजिएगा, ऐड वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से ऐड हो जाएगा। लास्ट में वाटरमार्क आएगा, इसको आप डिलीट कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। अगर यहाँ पर आप अपना वीडियो एडिट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इसमें सिर्फ आपको बताएंगे कि आप अपने video me lyrics को कैसे लिख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से। जैसे आप देख सकते हैं वीडियो ऐड कर लिए हैं, बस इसमें मुझे लिरिक्स को लिखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान दे करके देखिएगा, रील वीडियो में दो टाइप का लिरिक्स लिखा जा रहा है। एक टाइप जो है वीडियो से पहले जो लिरिक्स आता है वो, और दूसरा वीडियो के ऊपर लिरिक्स लिखना है, ठीक है। तो आपको जैसा लिरिक्स लिखना है वो आप लिख सकते हैं, सब इसमें बताएंगे। मान के चलिए इस वीडियो के पहले मुझे लिरिक्स लिखना है, जो भी हमारा लिरिक्स है वो मुझे लिखना है, तो कैसे लिखेंगे वीडियो के पहले? तो लिखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा प्लस आइकन, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा स्टॉक वीडियो, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से इसमें आपको वीडियो फोटो देखने को मिल जाएगा। देख सकते हो जो भी आप यूज करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड, इसको आप ऐड कीजिएगा। सबसे पहले आप डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके बाद आप यहाँ से ऐड कर दीजिएगा, तो ये स्टार्टिंग में आ जाएगा। अगर ये लास्ट में आता है तो इसको आप यहाँ से दबा करके इसको आप स्लाइड करके स्टार्टिंग में ला करके रख दीजिएगा। उसके बाद आप प्ले करके देख लीजिएगा कि आपको ये बैकग्राउंड मतलब कि लिरिक्स कहाँ तक चाहिए वहाँ तक इसका साइज ले जा करके रख दीजिएगा। मान के चलिए मुझे यहाँ तक चाहिए, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझा सके। मान के चलिए मुझे यहाँ तक चाहिए तो हम रख लेंगे। इतना हो जाने के बाद इस बैकग्राउंड का जो साइज है आप यहाँ से फुल स्क्रीन में कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। इतना हो जाने के बाद अब हम इसके स्टार्टिंग में आ जाएंगे। यहाँ से आप अपना एडियो को ऐड कर लीजिएगा और एडियो को सुन सुन करके जो भी आपका लिरिक्स होगा आप यहाँ से लिख लीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ से लिरिक्स को लिख करके आपको दिखाते हैं। मान के चलिए मुझे यहीं से लिरिक्स लिखना है, ठीक है, आप अपना प्ले करके देख लीजिएगा। लिरिक्स को लिखने के लिए आप यहाँ से बैक वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, टेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, ऐड टेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से इंटर टेक्स्ट आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो भी लिरिक्स है आप यहाँ से लिख लीजिएगा। तो हम पहले से एक लिरिक्स को लिख करके रखे हैं, तो चलिए उसको हम यहाँ पर लिख देते हैं जब आँख है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से लिख लेते हैं जब आँख है। तो हम यहाँ पर लिख लिए जब आँख है और इसी लिरिक्स के फिल के साथ आप एक स्टिकर अप्लाई कर दीजिएगा इमोजी। तो यहाँ पर है जब आँख है, तो आँख वाला हम इमोजी अप्लाई कर देते हैं ये वाला। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फॉन्ट डिजाइन, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारा फॉन्ट डिजाइन देखने को मिल जाएगा, जो भी आपको अच्छा लगता है आप यहाँ से रख सकते हैं। बहुत अच्छा अच्छा देखने को मिल जाता है, ठीक है। जो आपको अच्छा लगे ना यहाँ से आप रख लीजिएगा, देख लीजिएगा, ठीक है, बहुत अच्छा अच्छा मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप ओपन करके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम यहाँ से ये वाला ले लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो अल्गेरिया जो भी है अल्गेरिया, ठीक है, इसको हम अप्लाई कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा स्टाइल, इस पर आप क्लिक करके इसका जो कलर है उजला कलर ले लीजिएगा, क्योंकि रील वीडियो में जो लिरिक्स होता है उजला कलर का होता है। अगर आप दूसरा लेना चाहते हैं रख सकते हैं। उसके बाद इसका साइज आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा ही रखेंगे कुछ इस प्रकार से, क्योंकि इसमें सिर्फ लिरिक्स लिखना है, ठीक है, ब्लैक बैकग्राउंड पे। तो हम कुछ इस प्रकार से इतना बड़ा रख लेते हैं। और वीडियो के ऊपर आप लिरिक्स लिखिएगा ना तो उसका साइज आप छोटा रखिएगा। अगर आप ब्लैक बैकग्राउंड पे लिखते हैं तो इसका साइज आप बड़ा रखिएगा कुछ इस प्रकार से। इतना हो जाने के बाद यहाँ पर आपको अगर कुछ देना है स्ट्रोक, कन्वांस, शेडो वगैरह तो आप यहाँ से दे सकते हैं। उसके बाद स्पेलिंग पे क्लिक कीजिएगा। अगर इसमें आप मतलब ये जो स्पेस है बीच में का ये आप बढ़ा लीजिएगा अगर आपका मतलब लिरिक्स छोटा होगा तो। तो हम कुछ इस प्रकार से इतना कर लेते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। इतना हो जाने के बाद यहाँ से इफेक्ट पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर अलग अलग आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का आपका लिरिक्स होगा। तो यहाँ से आपको नहीं लेना है, आप यहाँ से गूगल पे क्लिक कीजिएगा, ये भी आपका कोई काम नहीं आएगा। यहाँ से आप एनिमेशन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इन आउट लूप कैप्शन। तो यहाँ पर आपको देना है इन और आउट में। तो हम सबसे पहले इन पे रहेंगे। इन एनिमेशन यहाँ पर देख लीजिएगा, जितना भी आपको देखने को मिल जाएगा ये इन एनिमेशन है। यहाँ पर आपको जो अच्छा लगता है ना उसको आप अप्लाई कर दीजिएगा। बहुत सारे रील में ये होता है फेड इन वाला, जैसे ऐसे आएगा फेड इन वाला, जैसे आप देख सकते होंगे। तो आप जो अप्लाई करना चाहते हैं वो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारा देखने को मिल जाएगा, लेकिन हमको करना है यहाँ पर चलिए फेड वाइप करके एक आता है, उसको मुझे अप्लाई करना है। ऐसे साइड से स्लाइड होकर के आता है, चलिए आपको दिखा देते हैं। ये फेडेड वाइप वाला, जैसे कि आप देख सकते होंगे यहाँ पर ये वाला मुझे अप्लाई करना है, तो हम यहाँ से अप्लाई कर देंगे और इसका जो ड्यूरेशन है हम थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे, आधा से आप ज़्यादा कीजिएगा इन एनिमेशन में, ठीक है। तो हम इन में कुछ इस प्रकार से इतना कर लेते हैं, कुछ इस प्रकार से धीरे धीरे आएगा। उसके बाद आप यहाँ से आउट पे क्लिक कीजिएगा, उसके अपोजिट साइड वाला जो भी एनिमेशन होगा उसको आप अप्लाई कर दीजिएगा। अगर आप फेड इन वाला अप्लाई करेंगे इन एनिमेशन में तो आउट में आकर के फेड आउट वाला आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो हम किए थे फेडेड वाइप वाला, ठीक है। तो चलिए उसके अपोजिट साइड वाला हम यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर आपको सिंबल भी देखने को मिल जाएगा कि ये आप अप्लाई करेंगे तो किस प्रकार से देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आपको जो अच्छा लगता है आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से देख लेते हैं फेडेड वाइप वाला, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये रहा, ठीक है। उसके ठीक अपोजिट साइड वाला, तो हम इसको अप्लाई कर देंगे और इसका ड्यूरेशन हम कुछ इस प्रकार से रहने देते हैं। उसके बाद हम यहाँ से डाउन पे क्लिक कर देंगे तो हमारा लिरिक्स कुछ इस प्रकार से लिखा हुआ आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते होंगे। उसके बाद आप प्ले करके देख लीजिएगा कि आपका जो लिरिक्स है कहाँ से स्टार्ट होकर के कहाँ पर ख़त्म होता है। तो चलिए मान के चलिए मेरा यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, यहाँ तक मुझे चाहिए, तो हम अपने लिरिक्स का जो साइज है कुछ इस प्रकार से छोटा कर देंगे। जहाँ से आपको चाहिए वहाँ पर रख लीजिएगा, जहाँ पर ख़त्म होगा कुछ इस प्रकार से कर लीजिएगा। अब कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। इतना हो जाने के बाद मान के चलिए ये तो एक लिरिक्स हो चुका है। अब मुझे आगे भी कुछ लिरिक्स आता है उसको लिखना है। तो लिखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ईजी स्टेप है। इस लिरिक्स पे रहिएगा, यहाँ से आप कॉपी कर दीजिएगा, डबल हो जाएगा। अगले पे मतलब दबा करके रखिएगा और जहाँ से आपका लिरिक्स आता है वहाँ पर ले जा करके इसको रख दीजिएगा। तो मेरा यहाँ से आता है, हम यहाँ पर रख देंगे। फिर आप इसी लिरिक्स पे क्लिक कीजिएगा, टेक्स्ट पे, इस पर आप डबल क्लिक कीजिएगा कुछ इस प्रकार से, और इस लिरिक्स को आप यहाँ से इरेज कर दीजिएगा और अगला आपका जो भी लिरिक्स है उसको आप लिख दीजिएगा। तो सब हम बारह लेटर में लिखेंगे। तो मुझे अब लिखना है बंद होती है, ठीक है। आपका जो भी लिरिक्स होगा आप यहाँ से लिख लीजिएगा, बंद होती है। हम कुछ इस प्रकार से लिख लेते हैं जैसे कि आप देख सकते होंगे। और इसी फील के साथ आप एक इमोजी अप्लाई कर दीजिएगा, बंद होती है तो हम बंद वाला जो इमोजी है अप्लाई कर देंगे। उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। लीजिए कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, देख लीजिए जब आंखें बंद होती है, ठीक है। कुछ इसी प्रकार से आप अपने रील वीडियो के पहले आप अपना लिरिक्स को लिख सकते हैं। तो हम यहाँ से लिख लिए हैं। अगर आपको स्टार्टिंग में लिरिक्स नहीं लिखना है, आप अपने वीडियो के ऊपर लिखना चाहते हैं, उसको भी आप लिख सकते हैं। कैसे लिखना है चलिए आपको लिख करके दिखाते हैं। हम इसको स्लाइड कर लेते हैं क्योंकि आगे हम यही लिरिक्स अप्लाई करेंगे, तो हम इसको दबा करके रखेंगे, आगे कर लेंगे, फिर हम इस पर भी क्लिक करके दबा करके रखेंगे, आगे कर लेंगे, ठीक है।
मुझे स्टार्टिंग में नहीं चाहिए तो हम यहाँ से जो भी हम ब्लैक बैकग्राउंड को अप्लाई किए थे इसको हम डिलीट कर लेते हैं कुछ इस प्रकार से। उसके बाद हम इसको स्लाइड करके जो भी यही लिरिक्स मुझे यहाँ पर भी अप्लाई करना है, ठीक है, तो हम इसको स्लाइड कर लेते हैं। उसके बाद हम प्ले करके देख लेते हैं कि मेरा जो लिरिक्स है कहाँ से स्टार्ट होता है, कहाँ पर ख़त्म हो जाता है। सबसे पहले आपको प्ले करके दिखाते हैं। यहाँ से आ जाता है जब आँखें, ठीक है, जहाँ से आपका लिरिक्स आएगा वहाँ पर आकर के रुक जाइएगा और आपका जो भी लिरिक्स है आप यहाँ से लिख सकते हैं। तो हम पहले से ही लिख करके रखे हैं तो हम इसको स्लाइड कर देंगे। इस पर हम क्लिक करेंगे और इस पर हम दबा करके रखेंगे और स्लाइड कर देंगे कुछ इस प्रकार से। हम पहले से लिख करके रखे थे उसीलिए हम इसको स्लाइड कर दिए, ठीक है। आपको लिख करके भी दिखाएंगे। तो चलिए हम यहाँ से प्ले करके देख लेते हैं। तो यहाँ से हो गया जब आंखें, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। इतना हो जाने के बाद इस पर हम क्लिक करके इसका आप जहाँ पोजीशन देना चाहते हैं इसका आप दे सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और इसको हम ऊपर कर देंगे, यहाँ पर मुझे देना है। उसके बाद इसका जो साइज है आप छोटा रखिएगा। अगर आप ब्लैक बैकग्राउंड पे अप्लाई करते हैं स्टार्टिंग में तो आप इसका साइज बड़ा रखिएगा। अगर वीडियो के ऊपर करते हैं कुछ इस प्रकार से तो इसका जो साइज है आप छोटा रखिएगा। तो हम कुछ इस प्रकार से इतना बड़ा रख लेते हैं। इतना हो जाने के बाद हम क्या करते हैं, प्ले करके देख लेते हैं कि ये जो लिरिक्स है मुझे कहाँ तक रखना है। तो चलिए प्ले करके देख लेते हैं। तो मुझे जब आंखें फिर से हम प्ले करके देख, ठीक है, ये अच्छे तरीक़ा से मैच हो चुका है। उसके आगे लिखना है बंद होती है, तो हम क्या करेंगे, इस लिरिक्स को हम यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। चलिए कुछ इस प्रकार से, और इसी लिरिक्स को हम कॉपी पेस्ट करके हम आगे लिरिक्स लिख लेंगे। तो यहाँ पर हम लिख लिए जब आंखें, इसके आगे मुझे लिखना है बंद होती है। तो लिखने के लिए सिंपल आप इस पर क्लिक कीजिएगा, कॉपी कर दीजिएगा, डबल हो जाएगा। एक पे आप दबा करके रखिएगा, जहाँ से आपका अगला लिरिक्स स्टार्ट होता है वहाँ पर ले जा करके रख दीजिएगा। थोड़ा सा हम इसको स्टार्टिंग में ले करके रख देंगे कुछ इस प्रकार से यहाँ से, ठीक है। आप अच्छे तरीके से इसका पोजीशन देख लीजिएगा। फिर हम इस पर क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। अगला आपका जो भी लिरिक्स है आप यहाँ से लिख दीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ से लिख देते हैं बंद होती है। तो चलिए आपको लिख करके दिखाते हैं। तो हम यहाँ पर लिख दिए बंद होती है। उसके बाद इसके फिल के साथ आप अपना इमोजी लिखिएगा, बंद होती है तो आंख बंद करने वाला इमोजी अप्लाई करेंगे, डॉन पे क्लिक कर देंगे, ये भी उसी जगह पर उसी साइज में सेम ये भी फिट हो जाएगा। उसके बाद हम प्ले करके देख लेते हैं कि इसका जो साइज है मुझे कहाँ तक रखना है, ठीक है। प्ले कर होती यहाँ पर होती है, ये मैच हो चुका है, थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। चलिए हम फिर से प्ले करके देख लेते हैं। आंख बंद होती है, ये मैच हो चुका है। उसके बाद फिर से हम आगे लिरिक्स लिखने के लिए फिर हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से कॉपी कर लेंगे। उसके बाद हम इसको स्लाइड कर देंगे, दबा करके रखेंगे, स्लाइड कर लेंगे। आप अपना प्ले करके देख लीजिएगा कि अगला लिरिक्स कहाँ से आएगा। तो मुझे शायद लगता है यहाँ से आएगा। चलिए हम प्ले करके देख लेते हैं अगला लिरिक्स कहाँ से आएगा।
बस तू, यहाँ से मेरा ठीक यहाँ पर हो चुका है बस तू। इस लिरिक्स में लिखना है बस तू साथ, तो हम इस पर डबल क्लिक कर देंगे, कुछ इस प्रकार से क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे लिखने के लिए आजा भाई, कुछ इस प्रकार से इसको आप यहाँ से इरेज कीजिएगा। अब आपका जो भी लिरिक्स होगा अगला उसको आप लिख लीजिएगा। तो हम मुझे लिखना है बस तू साथ, ठीक है। तो हम यहाँ से लिख लेते हैं बस तू, आपका जो भी लिरिक्स होगा आप यहाँ से लिख लीजिएगा, हम पहले से कॉपी में लिख करके रखे हैं, ठीक है। उसके बाद इसके फिल के साथ आपका जो भी इमोजी होगा आप यहाँ से लिख लीजिएगा। तो हम यहाँ से जीभ रिगाने वाला लगा लेते हैं बस तू साथ। उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। फिर हम प्ले करके देख लेते हैं कि इसका जो साइज है कहाँ तक रखना है। तो इसका साइज हम थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। फिर हम प्ले करके देख लेते हैं अच्छे तरीके से हुआ या नहीं, और थोड़ा सा इसको बढ़ा लेंगे कुछ इस प्रकार से। फिर हम प्ले करके देख लेते हैं, हो चुका है बस तू साथ। उसके आगे लिखना है होती है। फिर हम लिरिक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कॉपी कर देंगे कुछ इस प्रकार से। एक पे क्लिक करके इसको हम यहाँ से स्लाइड कर देंगे और जहाँ से आपका लिरिक्स स्टार्ट होगा वहाँ पर आकर के रुक जाइएगा। उसी टेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, डबल क्लिक कीजिएगा और आपका जो भी लिरिक्स होगा आप यहाँ से लिख दीजिएगा। तो हम यहाँ से होती है लिखना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से बारह लेटर कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ से लिख लेते हैं होती है। आपका जो भी लिरिक्स होगा आप यहाँ से लिख लीजिएगा इसी फील के साथ, इस लिरिक्स के फील के साथ आपका जो भी मतलब इमोजी अप्लाई करना होगा आप यहाँ से अप्लाई कर दीजिएगा, डन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद हम प्ले करके देख लेते हैं कि ये जो लिरिक्स है कहाँ तक रखना है। यहाँ पर ये फिक्स हो चुका है, मतलब मैच हो चुका है, जैसे कि आप देख देख सकते होंगे, ठीक है। इसी प्रकार से आप बारी बारी से आप अपने सभी लिरिक्स को लिख लीजिएगा। इसके आगे जितना भी लिरिक्स है चलिए आपको मतलब लिख करके आपसे फिर मिलते हैं।
A few moments later.
तो हम अपने सभी लिरिक्स को लिख लिए, आप अपने हिसाब से लिख लीजिएगा आपका जो भी लिरिक्स होगा। तो चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से मेरा लिरिक्स देखने को मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से जो एनिमेशन अप्लाई करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। हम कुछ इस प्रकार से अपना एनिमेशन अप्लाई कर दिए हैं, आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद आप सब सीख गए होंगे कि वीडियो के स्टार्टिंग में आपको लिरिक्स कैसे लिखना है और वीडियो पे कैसे लिखना है, बस यही मुझे बताना था, तो आप सब सीख गए होंगे। इतना हो जाने के बाद वीडियो को एक्सपोर्ट करने के लिए आप यहाँ से क्वालिटी अपना देख लीजिएगा, एरो पे क्लिक करके आप अपने वीडियो को गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में।